नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हम बहुत बेहतरीन टॉपिक पे बात करने वाले हैं। थंबनेल में आप देख लिए होंगे कि सिंपल आप अपने डेट ऑफ बर्थ का एनालिसिस खुद कैसे करें। बहुत simple, numerology is the very simple technique. आज मैं आपके सामने अपने पास्ट कुछ सालों का एक्सपीरियंस आपको फ्री में देने वाला हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। ये समझो numerology से आपकी मैरिज कब होगी, आपकी शादी कब होगी, करियर में क्या करेंगे, करियर आपके लिए कौन सा बेस्ट है, फॉरेन कब जाएंगे, है ना, आपका स्पाउस कैसा होगा, आपके खुद के पूरे करैक्टरिस्टिक्स के बारे में, ये सब कुछ numerology से पता चल जाता है। और numerology बहुत सिंपल टेक्निक है, कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ स्पेशल याद करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सिंपल चीज़ है। numerology आप बहुत जल्दी सीख सकते हो। उसका पहला वीडियो है, उसका पहला पार्ट है, तो ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए सीधे टॉपिक पे चलते हैं। numerology में सबसे पहले चार्ट बनाते हैं। मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि सबसे ज़्यादा प्रचलित numerology का जो चार्ट बनता है उसे कहते हैं लोशु ग्रिड। मैं लोशु ग्रिड को फॉलो नहीं करता हूँ, हम फॉलो करते हैं सेफ्रियन। सेफ्रियन चार्ट का होरोस्कोप हम फॉलो करते हैं। देखो, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है चाहे उसको कैसे भी लिख लो, प्रैक्टिकल बात करें, चाहे लोशु ग्रिड से लिखो चाहे सेफ्रियन से लिख लो, डेट ऑफ बर्थ तो डेट ऑफ बर्थ है, नंबर तो नंबर है, चाहे कैसे भी लिख लो, समझने का तरीका है, है ना। तो हमारा जो तरीका है उस तरीके से अगर आप समझना चाहते हैं तो उसका जो चार्ट बनता है वो इस तरीके का बनता है। सबसे पहले जो नंबर हम यहाँ पे हम लिखते हैं, ये चार्ट को समझ लो आप, डेट ऑफ बर्थ में कैसे लिखेंगे, three one nine six seven five two eight four, ठीक है। तो ये आपका जो हम numerology बताएंगे, आपके बारे में बताएंगे, तो numerology का जो चार्ट बनता है वो इस तरीके का बनता है। फॉर एग्जांपल आज की डेट के अकॉर्डिंग ले लेते हैं। आज सत्ताईस तारीख है, तो सत्ताईस मार्च दो हज़ार तेईस, सत्ताईस मार्च दो हज़ार तेईस, इसको कैसे फिल करेंगे? सबसे पहले हमें फिल करना आना चाहिए, फिर डेट के इंडिविजुअली डेट ऑफ बर्थ के करैक्टरिस्टिक्स के बारे में समझेंगे, फिर हम उसके बारे में बताएंगे। तो सबसे पहले टू नंबर, टू नंबर किधर आएगा, जो जैसा यहाँ पे लिखा हुआ है, तो टू नंबर इधर लिख देंगे। सेवन नंबर कहाँ लिखा हुआ है, सेवन नंबर यहाँ लिख देंगे। तीन नंबर कहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पर, तो तीन नंबर लिख देंगे। अब एक चीज का याद रखना है, सेफ्रियन होरोस्कोप में टू नंबर, ये जो ये जो होता है two zero, that is century number. ये जो टू नंबर होगा दो हज़ार से लेके दो हज़ार सौ तक सबों की में आएगा।
है ना। या फिर अब नाइनटीन नाइंटी का बर्थ है आपका, तो वन नाइन का जो सेंचुरी नंबर है वो सबों का एक जैसा होगा। तो ये हम, क्योंकि सबका एक जैसा होगा तो एक जैसे सब नहीं हो सकते, तो हम सेंचुरी नंबर को नहीं लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे दो और थ्री है तो टू इधर आएगा और थ्री नंबर इधर आ जाएगा। तो ये आपका जो चार्ट में फिल करने का तरीका हुआ। अब दो चीज और समझ लेते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है सबसे पहला नंबर, जिसको कहते हैं आ, मूलांक, जिसको कहते हैं मूलांक। मूलांक क्या है? मूलांक होता है डेट ऑफ बर्थ का टोटल। डेट ऑफ बर्थ में सिर्फ डेट का टोटल है ना। आज सत्ताईस तारीख है तो सत्ताईस का टोटल क्या होगा? Two plus seven is equal to nine, that is your मूलांक। नेक्स्ट होता है भाग्यांक, जिसको कहते हैं destiny number, that is destiny number, ठीक है। आपको क्लियर हो रहा होगा डेस्टिनी नंबर मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। हम यहाँ पे अमिताभ बच्चन जी का डेट ऑफ बर्थ लेंगे। अमिताभ बच्चन जी का डेट ऑफ बर्थ है ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ बयालीस, ठीक है। अब आप सभी लोग इस डेट ऑफ बर्थ को इस डेट ऑफ बर्थ को इसके अकॉर्डिंग फिल करना है। बहुत सिंपल है। तो यहाँ पे वन वन है तो वन एंड वन, दो बार वन है, फिर एक और बार वन है तो एक और बार वन, इलेवन अक्टूबर ही है ना, यस। तो वन वन एंड वन, तीन बार वन आ गया। अब मैंने आपको बताया था सेंचुरी नंबर को हम फिल नहीं करेंगे तो वन नाइन को हम छोड़ देंगे। फिर आएगा फोर और टू, फोर नंबर यहाँ पे आएगा और टू नंबर इधर आ जाएगा। इतना क्लियर है सबको? इतना अगर क्लियर है तो हम आगे चलते हैं, और जिनको क्लियर है कमेंट बॉक्स में आप हमें बता सकते हैं क्लियर है। फिर उसके बाद यहाँ पर हम भाग मूलांक कैसे निकालेंगे? मूलांक डेट ऑफ बर्थ का टोटल, तो one plus one, one plus one is equal to two, तो टू नंबर को हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। अब निकालेंगे भाग्यांक। वैसे तो यहाँ पर सभी लोग हमारे इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो करते हैं तो सबको मालूम है भाग्यांक हम कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग डेस्टिनी नंबर कैसे निकलेगा? डेस्टिनी नंबर पूरे डेट ऑफ बर्थ का टोटल। अब देखो one plus one plus one plus one plus nine plus four plus two, तो आप सभी जल्दी से इसको टोटल करिए, उन्नीस, इसको भी लेके आएंगे सिंगल पे, one plus nine is equal to ten, तो क्या नंबर आता है? सिंगल लेके आए तो इसको भी वन, तो इनका भाग्यांक वन नंबर है।
ब्रैकेट में लिख देंगे। तो सिंपल आपको क्या समझ में आया, अमिताभ बच्चन जी का numerology चार्ट ये है। अब देखो ये काफी कुछ बता रहा है, ये जो है चार्ट काफी कुछ बता रहा है अमिताभ बच्चन जी के बारे में। सेकंड पार्ट जो आएगा हमारा इसका numerology का, तो उस पर हम डिस्कस करेंगे कि इसके बाद एक एक चार्ट को एक एक डेट ऑफ बर्थ के बारे में समझेंगे और डेट ऑफ बर्थ को कैसे एनालिसिस किया जाता है इसके बारे में समझेंगे। बहुत ईजीली है, बहुत सिंपल है। तो एक मैं एक आइडिया दे देता हूँ। जो वन नंबर होता है सन का होता है, सूर्य ग्रह का होता है। तो आप समझ सकते हो सूर्य ग्रह का प्रभाव अमिताभ बच्चन जी के लाइफ में कितना था। सूर्य is a authority, सूर्य राजा है, तो आप जानते हैं किंग कौन है वो। अमिताभ बच्चन सेलिब्रिटीज में एक्टर्स के किंग हैं, सबसे बड़े ओहदा में रहे हैं, अथॉरिटी में रहे हैं, है ना। टू नंबर होता है मून का, तो ये ये इमोशनल भी हैं, बहुत भावुक भी हैं। टू नंबर लेखक का भी होता है, तो लेखक भी हैं। टू नंबर चंद्रमा का है, टू नंबर अट्रैक्शन का है, तो he is very attractive, जब भी तो ये टीवी पे आए हैं। And four number bad health का होता है, खर्चे का होता है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। फोर नंबर राहु भी है, तो आप जानते ही हैं एक समय ऐसा आया था जिसमें एक मौत के मुंह से निकल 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 के आए थे अमिताभ बच्चन जी। तो ये फलित पार्ट हो गया। फलित पार्ट को भी हम समझेंगे, आगे समझेंगे आगे आने वाले वीडियोस में। तो ये समझ लीजिए आप अपनी खुद की डेट ऑफ बर्थ के बारे में समझ सकते हो, बहुत डीप में समझ सकते हो, प्रेडिक्शन निकाल सकते हो। अभी तो हमने डेट ऑफ बर्थ का चार्ट बनाया है, इसकी दशा, अंतर, प्रत्यंतर सब कुछ निकाला जा सकता है। ठीक है, I hope आपको बहुत मज़ा आया होगा, और आपको मज़ा आया तो सब्सक्राइब जरूर करें। ओके, राधे राधे।